नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने YouTube channel FM Gyaan पे, जहां पर हम और आप financial and money related video पे बात करते हैं और कोशिश करते हैं अपनी हर नई वीडियो के साथ कुछ नई एजुकेशनल चीज़ें आपको सिखा सके। आज के फाइनेंशियल ज्ञान टॉपिक में हम यहां पर जल्दी से बात करने वाले हैं HDFC bank के क्वार्टर वन रिजल्ट के बारे में यहाँ पर, जो कि यहाँ पर अगर हम बात करें बैंकिंग सेक्टर में, प्राइवेट बैंकिंग सेक्टर में अगर मैं बात करूँ, सबसे बड़ा बैंक इंडिया का आप कह सकते हैं HDFC bank है और ये काफ़ी अच्छा रिटर्न देते आ रहा है काफ़ी टाइम से। अगर हम बात करें, ज़्यादातर लोग इस पे हमेशा बुलिश रहते हैं और यहाँ पर जो इनका रिजल्ट आने वाला था, अभी बात करें तो अभी अगर मैं टाइम देखूँ तो 12 बज रहा है जब मैं ये वीडियो शूट कर रहा हूँ और अभी हाल ही में आधे एक घंटे पहले इन्होंने एक्सचेंज पे अपनी एक लिस्टिंग यहाँ पर अगर आप कह सकते हैं तो यहाँ पर इन्होंने एक नोटिस दी है जिसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है क्वार्टर वन रिजल्ट को लेके जो यहाँ पर ऑडिट होके निकल के आया है और क्या-क्या चीज़ें बढ़ी हैं, क्या घटी हैं, उन सारी चीज़ों को कवर करेंगे और क्या हो सकता है आने वाले फ्यूचर में उसके बारे में भी बात करेंगे। तो अगर मैं पहली चीज़ बात करूं तो काफ़ी अच्छा ग्रोथ देखने को मिला है HDFC bank में इस क्वार्टर रिजल्ट में अगर हम बात करें जो कि जून में एंड हुआ है। अगर मैं बात करूं अप्रैल, मई, जून, ये तीन क्वार्टर मंथ का जो क्वार्टर रहा है काफ़ी अच्छा रहा है HDFC bank के लिए एनुअली भी, और अगर आप बात करते हैं क्वार्टरली तो भी बहुत अच्छा रहा है। अगर हम पहला पॉइंट इनकी बात करें तो जो बैंक का एडवांसेज है अगर उसकी मैं बात करता हूं तो वो ग्यारह लाख सैंतालीस हज़ार पाँच सौ करोड़ के करीब बढ़ के हो गया है। अगर हम बात करें अभी करंटली जून 30 2021 में जब ये एंड हुआ है, और अगर यही चीज़ हम एनुअली कंपेयर करते हैं लास्ट ईयर जून 30 2020 में अगर हम कंपेयर करने जाते हैं तो ये दस लाख तीन हज़ार तीन सौ करोड़ ही था। तो इसमें काफ़ी अच्छा उछाल देखने को मिला है। अगर मैं बात करूं बैंक के लोन सेक्टर की तो लोन में भी काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट देखने को मिला है। इसमें दो तरीके से हम डिवाइड कर सकते हैं, एक रिटेल लोन हो गया और दूसरा हमारा कॉमर्शियल लोन हो गया, जिसमें यहाँ पर HDFC bank ने बहुत तेज़ी से लोन बांटे हैं। अगर रिटेल लोन की अगर मैं बात करूं तो लगभग 9% का यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है एनुअली, और क्वार्टरली अगर मैं बात करता हूं तो यहाँ पर 1% की गिरावट देखने को मिली है। ऐसे ही अगर हम कॉमर्शियल लोन के बारे में बात करें तो अगर हम एनुअली कंपेयर करने जाते हैं तो लगभग 25% की ग्रोथ देखने को मिली है। लास्ट ईयर जून 30 2020 से अगर अभी के लिए हम कंपेयर करते हैं तो लगभग 25% की ग्रोथ मिली है, और बल्कि क्वार्टरली में कंपेयर करेंगे तो थोड़ी कम ग्रोथ है, लेकिन इसमें भी ग्रोथ मिली है और 4% की ग्रोथ देखने को मिली है यहाँ पर। इसके अलावा अगर मैं डिपॉजिट की बात करूं, चाहे वो रिटेल से डिपॉजिट हो रहा हो चाहे कहीं और से डिपॉजिट हो रहा हो, तो ओवरऑल बैंक का डिपॉजिट जो है वो भी काफ़ी अच्छा इंक्रीमेंट हुआ है और लगभग 13.2% का यहाँ पर टर्न अराउंड देखने को मिला है, जो कि अपने आप में काफ़ी अच्छी बात है, क्योंकि जब बैंक के पास एक अच्छा खासा डिपॉजिट बेस आता है तभी बैंक के पास कमाने के अच्छे खासे ऑप्शन होते हैं, क्योंकि उसी पैसे को वो आगे पास करती है एज अ लोन, ताकि वहां पर एक अच्छा खासा इंटरेस्ट या फिर आप कह सकते हैं कैपिटल गेन कर सके बैंक एक शॉर्ट टर्म में भी और लॉन्ग टर्म में भी। सबसे बड़ा बिजनेस किसी भी बैंक के लिए यही होता है। इसके अलावा अगर हम कासा रेशियो की बात करें, जो कि current account saving account ratio होता है, जो कि डिपॉजिट में भी हेल्प करता है, अगर इसकी भी मैं बात करता हूँ तो ये भी काफ़ी अच्छा यहाँ पर इंक्रीमेंट देखने को मिला है। लगभग 28.2 परसेंट का इंक्रीमेंट यहाँ पर देखने को मिला है अगर हम लास्ट ईयर से कंपेयर करते हैं एनुअली। और इसका जो टोटल एग्रीगेशन निकल के आया है, अभी जो इन्होंने डाटा दिया है उसके हिसाब से अगर मैं बात करूं तो वो छः लाख बारह हज़ार करोड़ के करीब है। इसके अलावा जो लास्ट पॉइंट हम कवर करना चाहेंगे, इन्होंने जो चीज़ बताई है, तो इन्होंने अगर हम बात करें HDFC bank ने लगभग चौवन पॉइंट समथिंग बिलियन, चौवन पॉइंट एट नाइन या समथिंग बिलियन का लोन इन्होंने और ख़रीदा है, जो कि इनके हाउसिंग डेवलपमेंट के थ्रू यहाँ पर टेक किया गया है और ये डायरेक्ट तरीके से लिया गया है, इस लोन को लिया गया है और हाउसिंग डेवलपमेंट के लिए यहाँ पर यूटिलाइज किया गया है। तो ये भी काफ़ी अच्छी बात है। तो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ HDFC bank के बारे में तो काफ़ी सारे जो पॉइंट्स निकल के आए हैं वो लगभग सारे पॉइंट्स अच्छे हैं। जैसा कि ज़्यादातर लोगों को भरोसा भी था कि HDFC bank अच्छा करेगा और उन्होंने करके दिखाया भी है कोविड में। तो बाकी बैंकों के लिए भी कैसा रहता है आने वाला टाइम वो भी अभी देखने के लिए रहेगा। जब भी उनका निकल के आएगा तो हम उस चीज़ को भी कवर करेंगे। और बाकी अगर मैं बात करूँ किस प्राइस पे अभी ट्रेड हो रहा है तो फोर्टीन हंड्रेड नाइन्टी नाइन रुपीज़ पे ट्रेड हो रहा है। फिफ्टीन हंड्रेड का लगभग हाई बनाया है आज इसने, चौदह या पंद्रह रुपये के करीब आप कह सकते हैं, या अट्ठारह रुपये के करीब अभी हाई पे चल रहा है। तो अभी भी एक अच्छा खासा अपॉर्चुनिटी हो सकती है यहाँ पर। अभी कुछ दिनों में थोड़ा सा इसमें और अच्छी खासी उछाल देखने को मिलेगी जैसे जैसे यहाँ पर सारे रिजल्ट आउट होंगे। और इसके अलावा अगर आपकी कोई भी क्वेरी है, कुछ भी पूछना चाहते हैं, कोई भी चीज़ नहीं समझ में आई हो, या अगर आप कोई स्टॉक रिकमेंडेशन देना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you.